हेलो एरीवन वेलकम टू जीपीएसी नेट्वर्क तो मित्रो आईटी आई सुपरवाईज इंस्ट्रक्षन नी तैयारियुमा वधुमा वधुमा वधु वेग मडी रेते माटे एपलाइड मीकेनिक्स अने मीकेनिक्स ओप स्ट्रक्चर ने स्टडी करिया पची आज ना वीडियो ने अंदरमा आपने वाद करीशू हाईड्रोलिक्स वीचे हवे मित्रो आई हाईड्रोलिक्स लेक्चर पचे नेक्स कईो सब्जेक्ट तमाने प्रिफर करवो छे ए मुझो बज आपने या लेक्चर सिरीज ने कंटीनियू राखी सकी तो माटे निचे ने कमेंट बोक्स ने अंदरमा लखी न जणाओ के नेक्स सब्जेक्ट आपने कईो प्रिफर करवो छे हवे वद्दू समय नहीं लेता आजना वीडियो ने सरुवात करिये पर तो वीडियो शरू करता पेला आप सर्व विद्द्याति मित्रों ने एक नम्बर विननती छे के आपने चैनल ने जो हजू शुली सब्सक्राइब ना करी होई तो सब्सक्राइब करी दो और तेनी बाजू माँ आपेला बेल आइकोन ने पन दबावे दो चेती करिन्य आपना दरेक वीडियो लेक्चर नी नोटिफिकेशन आपने सोब सम्मड़ी सक्के तो सरू करी आजना प्रत्थम क्वेशन थी जे प्रभाई टाव इस एकोल टू म्यू डियू बाई डियू आई सब्सक्राइब अनुसरे तो तेने खाली जगिया कहवामा आवे छे तो मित्रो आप रकाना क्वेशन गवारम बार पुछाता होए छे अन्ने एनी साथ जोड़ा एला फेक्चुल डेटारी पन आजे अपने बाद करी सुँंग कजो if it is a fluid which is follow the Newton's law of viscosity then it is called as the Newtonian fluid if it is not follow the Newton's law of viscosity then it is called as the non-Newtonian fluid बराबर छे मित्रो हवे एक सुत्रो आपने Newton's law of viscosity नों याद राखिये सूचे formula तो अगें tau is equal to mu du by dy rest to n where the n which is equal to the behavior index हवे आप behavior index मुझे बज आपने fluid ने classify करी सक्किये छे जो behavior index which is greater than 1 then it is called as the dilatant if it is less than 1 then it is called as the pseudo plastic तो आपने वस्तु मित्रो खुबज अगरती नी बनी सक्के छे हवे बात करी ideal fluid ने if the fluid which have a zero viscosity or non-viscosity and the fluid which is also incompressible then it is called as the ideal fluid अने ideal fluid माटे shear stress अने velocity gradient velocity gradient एटले मित्रो du by dy आप बणने पन केवा होईचे सुनिये होईचे तो आप बदा ज फेक्टिवल डेटा मित्रो इंपोर्टन्स चेने याद राखवाने कोसिस करो त्याद बाद क्वेश्ण चे के पाने फिक्टिवल डेटा होँआ करता केटली होई छे फिक्टिवल डेटा मित्रो विसकोशिटी तो के वोटर ने विसकोशिटी हमेशा एर करता 55 गणी वदारे हसे बराबर चे आ मित्रों फेक्चुल लेटा चे याद राखवानी ट्राइ करो हवे साथे बिज़ापन डेटा नी बात करवामा आवे तो कि विसकोसिटी ओफ वोटर विसकोसिटी ओफ वोटर विची इस हायर कंपेर्ड विद दी विसकोसिटी ओफ मर्कुरी तो कि मर्कुरी नी विसकोसिटी करता वोटर नी विसकोसिटी के वी हसे मित्रों खुबज वदा आरे हसे और साथे बात करी कि सर्फेस टेंशन नी तो कि वोटर नों ये सर्फेस टेंशन चे ए मर्कुरी ना सर्फेस टेंशन थी पन ओच हुँ हसे तो याद राखो के 1 स्टोक is equal to 1 सेंटिमीटर स्क्वेर पर सेकंड जे स्टोक यूनिट छे कौन यूनिट छे तो ये यूनिट छे काइनेमिटिक विस्कोसिटी नो अने ए सीजीएस यूनिट नी वाद करवा मां आवे तो तेने केवा मां आवे छे स्टोक अथवातों सेंटिमीटर स्क्वेर पर सेकंड अने क इस साई यूनिट नी बाद करवा मावैं तो side unit मित्रों meter square पर second तो 1 meter square per second is equal to 10 ass así rupees to . आथवा तो stop ! राबर और हों ने ये पारिमानेक सूत्र ने वाराम वार एक्जान माँ पूछात को हुएचे कि ships can權 नो पारी मनेक सुत्र है लगे डाइमेंशन परिमान के उख होई छे तीटी इस इक्वल टु एम एल टी तो जीरो टू माइनस वन ए गाइनरमेटिक विसकोसीटी नो डाइमेंशन परिमान छे त्याद बाद क्वेशन नहीं बात करिया जे मोस्ट निम्पूरन च्वेशन छे क घिए 1 पूइज E क्वाल 2 ओट तो हमना चेऊ बात करें यह मुझा हवेrand 1 पूइज is E Jackson या स cœur चे पॉइज राखानेज तरो टा करो क्यों नीईटन सेकंड पर मीटर स्क्वेयर इज इक्वालच hall गराबर जो 10 पोईस हता होए तो एक पोईस बेदला केलों थास जें तो के 10 देस्टू माइनस 1 न्यूटन सेकंड पर मीटर स्क्वेर हवाज यह पोईस यूनिट छे ए डाइनामिक विसकोसिटी नो यूनिट छे औने ए डाइनामिक विसकोसिटी नो CGS यूनिट छे ज़र है न्यूटन सेकंड पर मीटर स्क्वेर चे ए डाइनामिक विसकोसिटी नो SI यूनिट छे मित्रों लगास याद कर राखो औने पिजो जो CGS यूनिट नी बात करव माँ आवे डाइनामिक विस्कोसिटी नी एचे डाइन इन्टु सेकंड पर सेंटीमिटर स्क्वेर आ में तुरों CGS यूनिट छे वधना यूनिट कन्वाजेशन नी बाद करिए तो 1 सेंटी पोईज इस इक्वल टु 0.01 पोईज थसे बराबर जे तो आप बदाज फेक्ट्वल डेटा जे मित्रों इंपोरन्स छे वधू माँ वधू बाद करिए तो के विस्कोसिटी ओफ वोटर नी बाद करिए तो के लिए थसे तो के 0.1 सेंटी पोईज औने विस्कोसिटी ओफ एर नी बाद करिए तो यह थसे 0.0181 सेंटी पोईज तो खुब अज इंपोरन क्वेशन चे मित्रों बाद तो तो त्याद बाद क्वेश्चन नी बाद करों मा आवे तो काइनामेटिक विस्कोसिटी नो एकम कयो होई छे वोट इस दी यूनिट आफ काइनामेटिक विस्कोसिटी तो हमना आज बात करीं के ए यूनिट चे स्टोक अथवा तो सेंटिमीटर स्क्वेर पर सेकंड अथवा तो मीटर स्क्वेर पर सेकंड जे पास्कल चे इस प्रेसर नो यूनिट चे पोईज चे डाइनामिक विस्कोसिटी नो यूनिट चे बराबर त्यादबाज क्वेस्टन जाएक डायणामेक विस्कोसिती नो कम क्यों होई चे what is the unit of the dynamic viscosity it is the poise अथवा तो थसे newton second per meter square त्यादबाज क्वेस्टन जाएक डायणामेक विस्कोसिती mu अने kinematic viscosity v नो सबंध सु होई चे तो हमेशा ये सबंद आपने दर्शा आविए तो सबंद आपने मड़े सकते मित्रों के इट इस दी रेशियो बिट्विन दी डाइनामिक विसकोसिटी तो देंसिटी ओफ देड फ्लूड राइड तो राइट आंसर वुड बी बी त्यार grass question ने जो वाद करो हमां आवे तो एधत si के काइम्हेतिक विसकोशुती नों एककम required होई च्छे नई किम्हेतिक विसकोशी नौhey पुझेन 4 ग उसकोता है抗या। 17 साभू ना परपूटा नि अंदर मुझा दबान गाता है था अनुग क्या बाष्य हूर लिएक ृफ्यक्यी में去 टोओ to the greater than the outer surface तो अंदर ना भाग ने अंदर मा वजार रह से आउटर ना भाग करता बराबर छे हवे घना बदा क्वेशन से याथी निकरी सक्के जाए तो एक वस्तो लखे प्रेसर वीचिस डाइरेक्ट इनडारेक्टली प्रपोस्टनल तू दी इनवर्स्टी प्रपोस्टनल तू दा डायामीटर ओफ द बबल्स त्यारबाद क्वेशन निवाद कराऊं मा के बोलपेन कया सिंधा अथ पर काम करे छे बराबर तो बोलपेन छे ए पुरुष्ट तान एटले के सर्फेस टेंथन ना आधरे काम करे छे जह आपड़ा बोलपेन दी लखी छे ए साई जी लखाई छे एक कया सिंधा अथ लखकया नियम उपर आधर राखे छे तो ए सर्फेस टेंथन उपर काम करे छे त्यारबाद क्वेशन छे कि Newton नो विसकोसिटी नो नियम कोना सरबंध वच्चे नो दर्शावे छे तो कि Newton slow viscosity which is indicate the relation between the what it is the relation between the shear stress and the angle angular deformation एनने आपना गुजराती मा करिये तो तरल नी shear stress अनने कोणिय विरूपन नो दर तेना ओपर आधर राखे छे हमना जा अपना वाद करी कि Newton slow viscosity सूचे तो टाव इस इकोल टू म्यू डी यू बाई डी वाई बराबर त्या बाद छे कि आकास मदी पर तू वर्सातनू टिपू खाल जीगे न लिदे गोलाकार बने छे तो कि जारे पन ये वर्सातनू पाणी अथो तो कोई पर पानी छे अथो कोई पर फ्लूड छे ए गोलाकार आकार के भी तधराव से तो ते इन उपर डीपन करे छे सर्फेस टेंसर उपर एदला के साच्चो अंसर छे पूर्स्ट थान उपर केरबाद छे के बदाज प्रभाई उपर नी उपर नी सपाटी खेचला पड़नी जेम वर्ते छे तेने सु केवाम आवे छे बराबर तो तेने केवाम आवे छे पुरुष्ट थान अगेन अथवातो सर्फेस टेंसर अवे सर्फेस टेंसर शेन ना कारने होई छे मित्रो एक तो एडेशन ने कारने होई छे अनभी जू और कोहेजन ने कारने होई छे बराबर तव वस्तु जवाबदार से सर्फेस टेंसर ना एक वदरानी वस्तु पन नोंद करो के सर्फेस टेंसर विचिज इनवर्स्टी प्रपोश्टन को जेम जेम टेमप्रेचर वत्तु जासे सर्फेस टेंशन छे घड़तु जासे वदरानी अजू पन वाद करिये तो सर्फेस टेंशन नो एससे यूनित थसे मित्रों न्यूटन पर मिटर बराबर अन्य जो पारिमानिक शुत्र नी जो वाद करवामा आवे तो ए थसे MLT तो 10-2 आ खुबज इमपूरन क्वेशन छे मित्रों हमना पन वाद करिये ती एमुझो के प्रेसर विची इन्वर्सली प्रपूस्ट नरूद डायामिटर ओफ तबबल्स एपण मित्रों सर्फेस टेंशन साधे पन रिलेटेड छे त्यादबाद क्वेशन नी जो वाद करवामा आ आवे तो नीचिना मादे कईउ पुर्ष्ट ताननू उदारन छे तो के कीटको पानी उपा जारी सके छे पातरी बलेड पानी मा तरी सके छे वर्सातनू पानी गुडा का टीका सरूपे जमिन पर आवे छे तो बद्दा जी छे एमुझो कारण भूद छे सर्फेस टेंशन अथ्वा तो पुर्ष्ट तानना तो साच्चो आंसर छे यहां D त्यार बाद छे के पानी भरेला पातरमा पातरी नडी डूबारत पानी मा नडी पानी नडी मा क्यो थासे तो के पानी छे ए नडी ने अंदरमा उपर जल से बराबर त्यार बाद क्वेशन छे के पारो भरे लिए कोई नडी छे एनने आपला पानी ने अंदर मा कोई पात्र मा डूबारी यह छे तो सु कर से तो के जे पारो छे एननू स्पेसिबिक ग्रेविटी छे खोव वधर असे कंपेटु वोटर एटला माटे नीचे आवँ ट्राइकर से एटले के नीचे उतर से और जे पानी से एननी स्पेसिबिक ग्रेविटी मर्क्यूरी गत्ता ओची हासे एटले यह उपर आवानी ट्राइकर से बराबर चे आई होप क्या समझमामा आविव होसे तो त्यारबाद क्वेश्यन नीचे बात करों मा आवे तो के वात्तावाणनू प्रामानित दबान पाइना स्थम् मा आवे तो के लो उथा से तो यह था से मिजो 10.4 मिट्र हावे एट वात्तावाणनू प्रामानित प्रामा दबार एन एटले सुके वामा आवे चे तो इंग्लीस मा बात करिये तो एट्मोस्फेरिक प्रेसर अन्द प्रेसर विच इज एग्जर्टेड बाई एर इट इस क किटलू होई चे तो कि 101.3 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वेर बराबर अथुआ तो 1.033 कजी एफ पर मीटर स्क्वेर बराबर अथुआ तो 706 mm HG एटले मर्क्यूरी अथुआ तो 10.34 मीटर ओफ वोटर जी आपने क्वेशन पुछ होँआ मा आवियो चे ता बदा आज क्वेशन चे मिटरों इंपोर्टन्स चे अन्ने एक वस्तुपर बदार ने नोट करी लिए कि एट्मोस्फेरिक प्रेसर चे सेमा मापवां मा आवे च यह मापवां मा आ चे बोरो मेटर मा चे तो इह माक्यूरी मीटर नी अंदर मा छे मां मापवां मा आवे माक मा आ चे तो घमना आज वार करी यह है कि एट्मोस्फेरिक प्रेसर छे एले के स्तानिक वाता अनू जे दबान से एक मर्क्यूरी मीटर अथ वत्तो बोरो मीटर मम पवाम आवे छे एले के पारानू मेनो मीटर त्याद बात चे के वादताओं दबान गेटलू होई छे तो हमना जवाद करियें के 700 साइटे में पारा नोस्तम 10.34 पानी नोस्तम अथवा तो 101.43 किलो पासकल किलो न्यूटन पर मिटर स्क्वेर ता बदाज उपणना जे आंसर छे करेक्ट थे अटला माट आंसर थे याशे दी त्याद बात क्वेशन के पानी मां बरफ नो ब्लोक तरे छे तो बरफ पिकडी जवाद पानी नो लेवल के उथा से तो मित्रो विचारों के पानी एक ब्लोक बरफ ना ब्लोक ने पानी ने सपाड़ी उपर आखवा मां आवे छे तो पानी नो ब्लोक शू कर से तो के ए पनक वोल्यूम कंज्यूम गर शें हमें एव ओगणे छें दीमें अने ओगणे पची जे पाने चे बरफ जे लीधेलू जे वोल्यूम चे एव धारन गर ले अल्टीमेटली वोल्यूम एटलू नेटलू रेसें एटले हो कई सकाई कि ये नूँ एज रेसें तो राइट आंस थाई याशे सी क्या बात चे के पाणीनी मुख्त सप्पादी थी नीचे हाईड्रस्तेटिक दबन केटलू होई छे अजो तो वद्धे छे घटे छे लेकि येवा प्रकानों सबंध रावे छे तो यह खुबस इंपुरनक क्वेस्टन चे वारम वार पुछा तो प्रस्ना चे हवे तुरे का हाईड़स्तेटिक लोग आपने बढ़ी गया चे है सूचे के प्रेसर इंटेसेटि विच इस इकोल स्वेट अब देट फ्लूइण एतले के आपने अपने मैथेमेटिकल आपने वाथ करी तो के पिचल स्वेश्य प्रेसर क्यों पार्ण चे रेट अन्य है ज वद ता प्रेसर छे वद तूजर से, त्यास बाद छे कि एक बार इस इकोल टू केटला पास्कल था से, आ ग्वेशन खुब इंपोरन्स चे कि 1 बार is equal to 10 raise to 5 पास्कल, अना 1 पास्कल is equal to 1 newton per meter square, जे प्रेसर नो SI unit छे मित्रों, बराबर जे नेक्स्ट ग्वेशन चे आपड़ों के 1 पास्कल is equal to 1 newton per meter square, it is the SI unit of the pressure त्यार बाद question छे कि पीजो मेटर थी मपातो प्रवाई नो दबान एक अईउ होई छे, तो कि पीजो मेटर नी मंदद कि आपने जे pressure मापी है प्रेसर होई चे ये pressure होई चे गेज़ प्रेसर, जे गेज़ प्रेसर ने आप प्रेज़ प्रेसर पर गई है छे बराबर अने हमेशा ATM एटमोस्फरिक प्रेसर थी के होई है अपर ये उपर है बराबर त्यार बाद चे के पास्कल ना नियम मुझब प्रवाई माँ कोई पन बिंदू ये दबान के होई चे तक विचीज तक प्रेसर इंटेंसिटी एर एनी पॉइंट विचीज सेम इन ओल डाइरेक्शन येलेके बदीज दीशाओन ये अधर माँ ये सम्माण येलेके इकोल हसे त्यार बाद क्वेश्चन चे के डिफ्रेसर मेनोमेटर सू आपे चे तो डिफ्रेंशेट मेनोमेटर चे मित्रो ए बे बिंदू वचे नो दबाल नो तफ़ाओ लेके डिफ्रेंशेट बिंदू येलेके बे पॉइंट वचे नो प्रेसर नो डिफ्रेंश आप चे मित्रो बराबर और बिजीवस में वास तो याद करो इट इस अच्छो त्यार बाद चे के ओईल नी घंता 0.8 नो 0.3 मिटर हेड बराबर पानी नो हेड के लो था से लेका मेनो मिटर नो सिंपल फोर्मिला चे में तो यह याद राखी लियो कि S1, H1 is equal to S2, H2 तो S2 ने H2 बनने आपेला चे 0.8 ने 0.3 अने पानी नी चे specific gravity चे केटली होई चे तो के एक होई चे तो आपने हेड मरी जासे हैं हेल केलकुलाटिंग उपर ता यह आपना आंसर मर से 0.24 चेल बाद चे के पीटोर ट्यूब वहता पानी ना खाली जगे मापवां माटे वपराई छे बराबर तो पीटोर ट्यूब चे मित्रों यह सु मापवां माटे वपराई छे तो के वेग आथो तो यह कई से के velocity at the point जे पना पॉइंट बास ते आपने वेलोसिटी मापी है चे ए पॉइंट पास यह एने आपने जीरो कंसिर करे चे ए प्रिंसिपल कर वर करे चे पीटोर ट्यूब यहनों आपने मेथेमेटिकली आपने एक्स्प्रेस अंजोई है तो के v is equal to cv root of 2gh cv सुझ है कोईफिशन ओफ विसकोशिटिंग sorry so coefficient of velocity रूट ओफ 2gh त्यार बाच चे बरुनोली ना सुत्रा सुझ है तो के बरुनोली ना सुत्रा चे मित्रो के p by w plus v square upon p upon w plus v square upon 2g वद्ता z बराबर pressure kinematic velocity यहने potential head pressure head velocity head and potential head it is equal to the constant so right answer would be c हवे assumption नी वाद करवामा आवे बरुनोली ना तो incompressible चे ideal fluid माटे चे ता बदा जे वस्तु आपने consider करवी पर से त्यार बाद question नी वाद करवामा आवे तो के प्रभाही मा उधुआ रीते डुबाली सप्पाडी नू दाब केंद्र ते सप्पाडी ना मध्य केंद्र उपर खाली जेग्या होई छे वे एक प्रभाही चे प्रभाही चे प्रभाही निंद्र माँ वर्टिकली कोई सर्फेस ने दू बालवामा आवे चे मनिलोग के एका पात्री ने पानी बरेलू छे ब्राबर अने ए पानी निंद्र माँ आप्रे वर्टिकली कोई सर्फेस ने दू बाल ये चे तो चे दाब प्रेसर लेके center of pressure और अन्य center of gravity के हवा से बढ़ने एक जगिया उपर हासे लेके same हासे बराबर त्यारबाद तोके vertical हासे जो पानी इंदर मां surface ने vertical रहत आपने डुबाड़ इसू तो pressure which is always below ती center of gravity बराबर अथ्वा तो प्रवाई मां उध्वरी ते डूबारी सपाड़ी ना मध्य केंद्र अन्य दाब केंद्र वच्छी नों अंतर के लुथा से एला के डिस्टन्स बीट्विन थे इफ एट इफ प्रवाई मां उध्वरी रिटे अप्ट वन्द्र वच्छी नों अन्य थे टोरılar वरी कोलेसिफीप्रा रुच्छाgtो प्रवाई माँद्धू रीते डुबालेली सपपाटी पर लागतु दबान बरावए इकेटलो वोसे तुटो ए थाच्छे द दलो अच वा हाच दो ऍधार त्यार बाच चेकर प्रवाई मां त्नसी रीते डुबालेली सप्पाटी पर कुल दबान केलो हाचे the total pressure intensity at the surface which is sink into the water at the incline which is equal to the wh bar by cos theta त्यार बाज चेके laminar flow ने खाल जी कि अपन के वामा आवे चे तो laminar flow ने आपने बिजू के वामा आवे चे streamline flow अथो अथो viscous flow आप most important question चे आने previous exam paper ने अंदर माँ पुछा एलो question चे त्यार बाज question चेके दुमारा ना एक कान द्वारा trace थेलो path ने शू के वामा आवे चे तो ये वामा आवे चे पाथ लाए हवे यां मुक आपने definition ने समझी लिए और जे खुबा importance चे के path trace by single fluid particle in the motion which is called as the path line जे आपने या question पुछ वामा आवे चे और जो बात करों मा के दे instantaneous picture of the position of all the particle in the flow which is called as the stream line right sorry streak line पची तो के stream line ने बात करों मा आवे it is the imaginary line तो बदा जे question चे खुबाज importance चे मित्रों और उदरान नी बात करों मा आवे तो path line मारे नो जे best example चे एचे smoke बड़ाबर और अपने streak line नी बात करों मा आवे तो येनू उदरान चे injecting डाई बड़ाबर ता example ने पन याद राख़नी रिकोसिस करों मित्रों आजना आपना वीडियो निंदर मा एक थी छत्री इस question ने आपड़े cover करेला चे अने आई hope कि आ प्रस्ण बदा ज इंप्रस्ट बनी सक्केम चे अने आप वीडियो पर तमने खुब पसंद आवियो होई वीडियो ने तो वद्धू मा वद्धू लोकों साथे share करो जेतरी करें दरेक विद्यात मेत्रों आप एक चे सीडिस नों लाब लाई सकें बराबर अने आउनारी बदीज लेक्चे सिरी शुवा माटे अमारी चैनल ने सब्सक्रेब अचुक करो थैंक यू फर वचिंग फूर दीस वीडियो गाइस